सब्सक्राइब कीजिए ग्यानोके चैनल को और गौर्मेंट जॉप्स गौर्मेंट स्कीम और रिजल्ट से रेलेटेड अपडेट का नोट्विकेशन पाएं सबसे पहले और सबसे तेज हेलो दोस्तों स्वागत आप सभीका हमारी चैनल ग्यानोके में तो दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ केंसे आपको सेलेक्शन लिस्ट निकालनी है और रिजल्ट लिंक कैसे आपको मिलेंगे इस वीडियो में पूरी जानकारी इन तीनों के बारे में मैं आपको stepwise देने वाला हूँ तो दोस्तों इस वीडियो को पूरा देखें और केंद्रिव द्याली की selection list के बारे में पूरी जानकारी आप देखें तो दोस्तों इसके लिए सबसे पहले आप आजाएंगे केंद्रिव द्याली संगठन की official website kv.sangatran.nic.in पर यहां दोस्तों सबसे पहले मैं आपको बता दूँ कि जो result की date है selection list की date है वो कैसे आपको देखनी है और क्या selection list की date है तो दोस्तों इस website पे आने के बाद आप academic के section में आएंगे और यहां admission guideline पे आपने क्लिक कर देना है mobile में भी आप इसी तरह से इसे open कर लेंगे और यहां revise schedule आप open करेंगे तो revise schedule में आप देख सकते हैं यह revise schedule में यहां पे आप देख सकते हैं सभी भी पंजीकृत विद्यार्थियों की चैनित एवं प्रतिक्चा सूचिका प्रदर्शन यानि declaration of provisional selection and waitlist of registered candidates यानि की जिन्होंने आविदन किया है कक्सा एक के लिए उनकी जो result की first selection list है वो 23-2021 को release की जाएगी second list जो है 30-2021 को और third list अगर sitting खाली रहती है तो 57-2020 को release की जाएगी अब दोस्तों जो हमारा दूसरा point है कि कैसे आपको selection list निकालनी है selection list का जो PDF है कैसे आपको मिलेगा और result link यानि जो selection जो PDF है वो कहां से आपको उसका link मिलेगा उस बारे मैं आपको बता देता हूँ तो वापिस से दोस्तों आप इसी website पे आएंगे किंद्रविद्याले की official website पे kv-sangatan.nic.in पे और इसी की homepage पे आपको एक link मिलता है about kv-s about kv-s में आप आएंगे और यहां directories पे आपने click करना है उसके बाद आपके सामने इस तरह की तीन option खुल जाएंगे यहां आपने region और g-ets पे click कर लेना है अब आपके सामने दूस्तों इस तरह का यह page खुल जाएगा के अंद्रविद्याले संगटन की जितने भी zone है जोनल वाईज आपके सामने इस तरह से link खुल जाएगा तो यहां से आपका state या आपका जो केंद्रविद्याले है जहां के लिए आपने बच्ची के लिए आविदन किया है वो जिस state में या जिस regional office में जिस zone में पढ़ता है यहां से आप देख लेंगे जैसे कि यहां देख सकते हैं एहमदाबा जोन है बंगलोरू जोन है बोपाल जोन है और इसी तरह चंडीगर चेन्नाई देरदून दिल्ली बहुत सारी इसमें जोन है तो यहां मैं उधारने के लिए आपको देरदून का बता देता हूँ तो जैसे देरदून अगर आपका रिजनल ओफिस से उस केंदर विद्याले का जिसके लिए आपने आविदन किया है तो आरो देरदून के ओफिसल वेबसाइट पे हम इस तरह से क्लिक कर लेंगे और उसके बाद यह हमें दूसरी वेबसाइट पर रिडारेक्ट कर देगा यहां आप देख सकते हैं यहां फि इतने भी केंदर विद्याले हैं सबकी एक लिस्ट यहां खुल जाती है 45 केंदर विद्याले के लिस्ट आमार सामने आचुकी है अब यहां वो सारी केंदर विद्याले हैं जो उत्रखंड में मौझूद है और इनी मैसे किसी एक केंदर विद्याले के लिए आपने बच्च करना है यहाँ पर एक announcement section एक रहता है तो यहाँ पर announcement section में आप आएंगे view all पर आप click करेंगे view all पर click करने के बाद आप यहाँ देख सकते है announcement का जो section है वो खुल चुका है तो यहीं दोस्तों आपका result link है और यहीं से आपको result की PDF यानि selection list की PDF मिलेगी तो यहाँ पर आप देख सकते हैं list of candidates registered for admission in class 2nd to 8th तो दोस्तों यहाँ पर आप अभी देख रहे हैं यहाँ पर class 2nd से 8 तक की selection list यहाँ पर आई हुई है लेकिन दोस्तों अभी जो 23 जो तारिक है 23 तारिक को जब आपका कक्षा 1 का जो selection list निकाला जाएगा तो number 1 serial number पे जो कक्षा 1 की जो selection list है वो रहेगी और उसको आप यहाँ से download कर लेंगे उसको download करने के बाद आपकी सामने कुछ इस तरह का यह page ही खुल जाएगा यह देख सकते हैं इस तरह से इसमें आपके बच्चे का नाम है या नहीं वो आपने चेक कर लेना है और इस तरह обычно日ले की जो selection list है वे आप देख सकते हैं वो चेक कर सकते हैं और इस तरह से तोamo आप selection list निकालेंगे result link आपको ऐसे मिलेगा जैसे कि हमने इस वीडियो में आपको बताया और दोस्तों केंदर विद्याले संगठन के official website का link नीचे description box में दिया हुआ है साथी साथ एक website का link दिया हुआ है जिसमें कि आपको केंदर विद्याले संगठन पूरी जानकारी मिल जाएगी इसी तरह दोस्तों केंदर विद्याले admissions related latest update की जानकारी पाने के लिए आप हमारे साथ बने रहे हमारे चैनल को like share और subscribe करें और bell icon को दबाना बिल्कुल न बोलिएगा तो दोस्तों मिलते हैं फिर इसी तरह की एक और नही जानकारी के साथ तब तक के लिए धन्यवाद